हेलो फ्रेंड्स आप सभीका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में आज हम आपके लिए एक अलग नया टोपिक्स लेके आए हैं जिसके अंदर हम आपको इरिक्सा का कंट्रोलर रिपेर करना बताएंगे यह कुछ यूनिक सा कंट्रोलर हमें जो है एक स्टूडेंट्स लेक कर पाओ तो इसमें हम अगर देखते हैं तो काफी सारी मोस्टेट बिल्कुल जो है में डेमेज कंडिशन में दिख रही है तो सबसे पहले दो में जो मोस्टेट निकाल निकाल के इनको जो है चेंज करना पड़ेगा फिर इनका जो ड्राइवर सेक्शन है वह जो है दूसरी कंडूर में जो दूसरी PCP की इस में दिया गया हैं तो मुसमें कैसे पैचानेंगे कि को पाई Means कर Themen स्ब्सक्राइब मनें कर पाए तो इस के लिए सबसे पहले तो हम इसकी जो है मुद चेंज करेंगे और तो देखते हम मुद इसी जो है एसेंडी मुश्फोट लगी हैं उन पेज़े गया आज हम आपको जो है सुली टाइप की मॉस्फे इसमें यूज करेंगे तो तो अगर आपके पास ऐसा कंट्रोल रहाता है जिसमें SMD MOSFET लगे हुए है और आपके पास SMD MOSFET नहीं है तो अभी आप उसको जो है तो देखे पनी अब निछे फटी आपके तो दिखे फ्रेंड़का तो समय के ख़री आपके हुए कि आपके तो अब Y कर दो कर देखी है कि अब यहाँ जब हम यह फेरें कर लेंगे तो हम इससे àro need जो है इनको निकाल सकें इसको थोड़ा क्लेन कर लेते हैं अब जो है इस पे पेस्ट लगाएंगे हम और पेस्ट लगाएंगे जो है इन मोस्फेट को जो है निकालेंगे सबसे पहले हम इसके उपर जो पेस्ट लगा लेते हैं ताकि मोस्फेट जो है आराम से इसकी निकल जाए इसमें जो है 12 मोस्फेट खराब हैं जिनको हम हीट करके निकालते हैं इतना कारबन है कि इनको निकालने में भी जो है थोड़ा टाइम लगेगा हीट होने में शुरुवात में इस तरह कि मोस्फेट को निकालने में टाइम लगता है क्योंकि यह हीट काफी टाइम में होती है एक बार जब यह सीट हीट हो जाएगी इसके बाद यह मोस्फेट जो हम फटाफट इससे निकल जाएंगी तो देखिए अब हम जो है SMD मसीन यूज किये लेकिन SMD मसीन जो हिन मोस्फेट को हीट नहीं कर पाई तो हम अब IRON की साइटा से इनको निकालने की कोशिश करते हैं ताकि यह मोस्फेट थोड़ी जल्दी हीट हो जाएंगी निकल जाएंगी क्योंकि सोल्डर जो है काफी जो पुराना जब हो जाता है तो उसको मेल्ट होने में जो है टाइम लगता है अब ही देखिए मोस्फेट हमारी जो है निकल रही है एक मोस्फेट हमने निकाल दी अभी ऐसे ही जो दूसरी मोस्फेट निकालते हैं हमें आइरन और एसमडी दोनों की हेल्प के दुवारा जो है निकालनी पड़ रही है क्योंकि जो है बहुत ज्यादा कार्बन है इस बोर्ड के अंदर बाफ द॥े जो है hurry आमने आप आपको जैसे दिखाया था कि कैसे हमने क् открыв जो हमें एक मोस्फेट जो हामें निकाल निकालनी होती है जो है लिए जो काफी जो है पूरानी जो ड्राइस होल्ड हो जाती है इसको हमनेЭ鐸 और दोनोंके इसको इसकों निकाल अंधा टाइप जो क्या है using uh इसकी जो项 प्यूड्जात्य कि आप दूण की आight एकट लियूट्ड्टार मेपने लेक्त आप पफे लिखम करेंगे उसका लेंगा लोगभा सकी अपाट नियुक। कि अज हैं इस परकार सहे जो हैं डोनों लेग को एसे प्रैस कर लेंगे और जो इसकी जो एकस्ट्रा जो यह उपर का जो साय उसको भी हम नकर किसायता सह जो है कट कर देंगे हैं और इस बिल्कुल जो है अच्छे से जो है डिच्ट हो रही है इसके जिए अब एक मौस्फल अप को लगा के दिखाते हैं कि कैसे आप канал जो है लगाने हैं उसके बाद हम इसको जल्दी जल्दी लगा देंगे तो लगाने से पहले हमें जो है क्या करना है जो सोल्डरिंग पेश्ट है वो इसके ट्रेक पे जो है अमें लगा देनी है ताकि जो है आराम से एजली जो है गरम हो जाए मेल्ट हो जाए इस वोडर और उससे पहले अगर चाओ तो आप इस जो मोसफेट का जो यह बैक साइड का इससा है इसको भी आप जो है एक बार आईरन की सायता से जो है सोल्डर लगा सकते हो इसके उपर इस परकार से ताकि यह जो है चिपकने में जो है आसानी रहेगी अगर हम आपको दिखाएं तो इस परकार से आप जो है पहले इसको भी जो है एक बार सोल्ड कर सकते हो आएसे हम इस पे जो अगर शोल्डर पहले लगा लेते हैं थोड़ा सा अलका सा तो अब ये जो है चिपकने में बहुत जो है पे देखिगा हम जैसे यहाँ पर देखी इसको melt करते हैं print को थोड़ा और फिर इसको जो है MOSFET को यहाँ चिपका देंगे वरना हम इसको iron की सायता से जैसे निकाल रहे थे वैसे भी iron से भी इसको जो है लगा सकते हैं तो देखिए इस होल्डर पूरा मेल्ट हो गया है और यह देखिए हमारे जो MOSFET हो लग चुकी है इस परकार से हमें जो है सारी MOSFET लगानी है देखिए फ्रेंड्स जैसा कि हमने आपको बताया था कि इसमें MOSFET फोल्टी थी और हमने कैसे इसकी जो है MOSFET चेंज करी और वह भी कैसे हमने जो है जो है जो जो MOSFET होती है उनकों ने कटिंग करके SMD टाइप बना के इसमें लगाया तो ऐसे आप लगा सकते हो रहा है इसकी ऐसे अगर बोर्ड आपके पास आता तो आप उसको रिप्शन के टो रिप्यर कर सकते हो और कैसे में भी एक जिए कर लिए आभी वीडियो लंबीना हो इसके लिए अभी हम वन्हां को चेक करना भी बताते हैं कि कैसे आप भी जो है इसमें जो है चेक कर सकते हो तो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगी कि कैसे हम इसका जो है ट्रांजिस्टर करें ड्राइविर सेक्षन का खराब है तो उसको आप चेक कर सकते हो ऐसे ही अगर आपको वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, सेयर करें चैनल को अगर आपने सस्क्राइब नहीं किया तो उसको सस्क्राइब करें